बिसमिल्ला रुख्मनी रुखीम असलाम अलेकूम मैं हूँ आप साथ मेरा यासिर आज पिर आपके लिए ठंडी ठंडी सर्दियों का गर्मा गरम और खास तोपा लेकर हाजिर हो रही हूँ इस लजीज दिश का नाम है लखनो के पाय इन सर्दिय में पाय करी नाम सुनगर तो आपके मूमे पानी आही गया होगा आपके ना सही लगिन मेरे मूमे तो पानी आ गया आज की डिश हम अपने बोफ़ मेमानों के लिए महँने अन नवासिं करे हैं तो सोचा आप सबको पी ऐस दावत में शैमिल कर ते हैं आज की डिश हम अपने बहुत ही फास मेमानों के लिए मेमान नमाजी के लिए बना रहे हैं तो सोचा आप सब को भी इस दावत में शामिल कर रहे हैं वैसे यह वाइस्टी पीए जो मैंने अपने हस्वेंट से सीखिए वो अलग बात है कि आप मेरे मियाजी सिर्फ चमुल से चला कर अपना पर्च फ्लोग कर देते हैं और बागी सारे फराई मुझे ही अज़र करने सकते हैं जायका सबसे मुनफरीद होता है इसका हाथ एलपी की तरह च्पकने शुरू जाते हैं जिसम का दर्जा हरात मामूल पर आजाता है और जबान पर चटखारों की बर्टात हो जाती है यकीन कर लेजिए ऐसा पाया आपने कभी नहीं खाया होगा अब आज जासे चली आ रही है जायक रिदाद खुश्वदाद ताकक और लग सर्क मुख्वूश ये इंडियन डिश आपर कैसे बना जाती है ये देंगे की फोल चल्पी एडिया की तरह है लगनों के पाय दो हिस्सों में बनाए जाएंगे पहले बनेगे इसकी जूदिया यखनी और फिर तरह तयार करेंगे हम इसकी गिरेट हमने 6 पाय एक किलो बॉंग दो किलो नरोठे लिये हैं जिसके इंग्रिडियन्स ये हैं 40-50 गोल मिर्ची, 4 लेसन की पोठलियां, 10 तेस पात्के पत्ते, 3 चमचे सौंफ, 5 चमचे साबुद धनियां, 4 चमचे जीरा, 6 बड़ी इलाइचियां, 1 चमचा लोंग, 1 बड़ा दार्शिन का ठुकड़ा, 1 चमचा काली मिर्ची, नमक हसवे जरूरत और पोठलिवाने के लिए, 1 मलमल का कपड़ा, हम बनाते हैं अब यफनी, पाय में पानी इतनी होती है, जितने आगर आप पाय लेते हैं, तो पायों के लिए पानी एक इंच कम ही होना चाहिए, और एक दफा आप इसको अबाल देते हैं, उसके बाद बिल्कुल धीमे चू करेंगे, उससे ही होगा कि पायों को पानी होता है, वो खुष्क भी नहीं होता है, और उसके अंदर एक लेस निकलाता है, पायों का अच्छी तरीके हैं, और वो इतना अच्छी होता है, जिसे हाथ चिपकने शुरू आते हैं, इन पायों को प्रेशे कुकर में ना पकाएं साली रात बनाएं ताके हड्डियों का जो अर्क होता है अच्छी तरह से यखनी में शामिल हो जाए तो चलें अब हमें इसमें समान एट करते हैं बहुत बूरा गखाता है अगर मुस्का मगः अब चानना पड़ेगा अब अदि इसको बसका हिपाइं शाल्क हार चाणना पड़ाइं तो इसलिका होती है और ये सारे नमक डाल है और ये सारे गरब मसाले इसमें जाएंगे इसको एक दिफ़ा मत्तीक सर्फ्से मिला देंगे ताकि सारे मसाले इसके अंदर एड हो जाएं और फिर हम इसका भी फुल धीम हाज पर इसको पकने के रख देंगे अब भी हमार पास टाइम हो रहा है बारा बज रहे हैं हम बारा बज़े इसको पाया को चड़ाया है रात में और सुबह इंशालला हम इसको साथ बचे देखेंगे तो फिर हम इसको इसको मसाला होता है फिर इसको तयार करेंगे सुबह बाफिर सुबह की साथ बच चुके हैं और हमारी यखनी बनके तयार हो चुके है यह देखेंगे अच्छी यखनी तयार हुई है हमारी दूदे यखनी और इसके अंदर से हमने अब चलते हैं हमारी यह अखनी तयार हो चुकिए अब चलते हैं हम ग्रेवी बनाने की तरफ ग्रेवी बनाने की सबसे पहले लेंगे एक किलो प्यास एक किलो दही आदा किलो टिमाटर और एक पा हरी मिर्ची अब टिमाटर का अलग पेस्ट बनेगा हरी मिर्ची का अलग पेस्ट बनेगा प्यास और दही को मिच सरकेस का एक पेस्ट बनेगा हरी मिर्ची का पेस्ट प्य अपना ग्रेवी तयार करेंगे लेसन अद्रग का पैस्ट तक करीबन देड़ पाओ की करीब होगा लेसन अद्रग का पैस्ट थोड़ा से प्राइ कर लिया है अब हम इसके अदर डालेंगे हरी मिर्ची का पैस्ट अब डालेगा इसमें तिमाटर का पैस्ट अब जाएगा इसमें प्यास और दही का पैस्ट अब नाजिल का पॉर्डर का पॉर्डर को भी हमने ग्रैंड कर लिया और अब वह भी इसमें अट करेंगे मिक्स करेंगे और इसकी जब तब भुनाई करते देंगे जब तक इसका आइल उपड़ नाजर पांच छे चम्चे आप फिसी मिर्शी लेंगे ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं क्यूंकि हम इसमें हली मिर्शी एच कर चुके हैं पहले हैं तो लेकिन मेना छे चम्चे मिर्शी लेंगे दो चम्चे लेंगे हल्दी पाउडर तीन चम्चे लेंगे पिसावा धनिया नमक खम थोड़ा कम लेंगे क्यूंकि हम यखनी के अंदर नमक मिला चुके हैं और इसके अंदर नमक कम ही रखना चाहिए वह इसलिए कि जब ये पायब जाता पकते रहते हैं अच्छी नमक खम थोड़ा है तो इसलिए नमक खम ही रखना चाहिए इसको चितरी के से मिक्स करेंगे देखें इसको और आला चुरू हो चुका है अब हम इसकी जब तक भुनाई करेंगे जब तक इसका रोगन और मशाला अलग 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 नहीं मैंने मसाले के अंदर अपने मसाले में आइट करूंगी ताकि इसका फ्लेवर जादा अच्छा हो और जादा ना हो जाए और मसाले की भुनाई तक इसको हम पकाते देंगे देखिए फटना शुरू हो चुका है अब जब इत अच्छे इसके भुनाई हो जाएगी तो यह मसाला बिल्कुल अलग हो यह में जाएगा और रोगन इसका बिल्कुल अलग हो जाएगा लेकि इसका रन इसका राक बिल्कुल बनका तयार हो चाक है दोगें कितना अच्छा इसका चालर आहा है और अब हम इसको क्या करेंगे यह लिडिए ज़तनी भी करेंगे इसका अपने पाई हो में एक एढ़ यह देखे हैं, इसके पुष्बू पेट में दर्फ कहरें, बस दिल चाहरा है कि जल्दी से सर्फ करें और इसको हम खा लें, मिमानों का जजा करने के दिली चाहरा है, अब हम इसमें डालना शुरू करते हैं, यखनी केंदे हैं गिरेवी डालेंगे, और इसको तेज चूले प चूला बन करके और हलका सा रक्कन खोल के छोड़ दीजेगा, जरा सा रक्कन खोलीगा ताकि एर निकलेगी और रोगन जोना सारा उपर आना शुरू जाएगा, हमारे पाया पक कर रेडियो हो चुके हैं, अब चलते हैं, गार्निशिंग की तरफ, लीजिए गर्मा गर्म ल बच्चे बड़े सब ही इसे बनाना चाहते हैं, वो डिश क्या है और कैसे बनेगी जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना, हर्गिस हर्गिस नौका, आप सबका बेहर शुक्रिया, और नेक्स वीडियो तक के लिए, अल्ला आपिस